Welcome student in online classes of Divine Public School. Student आज हम class tenth chapter twelve T ratios of complementary angle के बारे में स्टडी करेंगे। स्टूडेंट आपको मैं बता दूं कि यह चैप्टर ट्वेल्व का Part 4 वीडियो है, जिसमें हम एक्सरसाइज ट्वेल्व ए के कुछ क्वेश्चन पे डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट इस तरह के क्वेश्चन भी कभी-कभी एग्जाम में आते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। स्टूडेंट यहाँ पे देख पा रहे हैं एक्सरसाइज ट्वेल्व ए का ये क्वेश्चन नंबर सेवन है। प्रूफ करना है, गिवन है prove that first question sine seventy degree plus theta minus cos twenty degree minus theta equal to zero. यही प्रूव करना है स्टूडेंट। तो सोल्यूशन में हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया है। स्टूडेंट आपको पहले ही ये बता दिया गया था कि जब किसी आइडेंटिटीज में लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दिया हो तो जिस साइड में टर्म ज़्यादा होता है उस साइड को लेने से रिजल्ट आसानी से आता है। इसलिए स्टूडेंट हमने यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड लिया है। लेफ्ट हैंड साइड को एज it is लिख दिया है, sine seventy degree plus theta minus cos twenty degree minus theta. Student यहाँ पे इक्वल टू लगाने के बाद साइन, स्टूडेंट अगर हम sine ninety minus in bracket twenty minus theta रखें तो इसको सब्ट्रैक्ट करने पे स्टूडेंट यहाँ पे स्टूडेंट ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, तो इसका जो वैल्यू आएगा वो सेवेंटी प्लस थीटा आएगा स्टूडेंट। तो इसलिए स्टूडेंट साइन को हम लिख सकते हैं sine ninety minus in a bracket twenty minus theta bracket close minus cos twenty minus theta को एज it is लिख देंगे। तो student sine ninety minus alpha equal to cos alpha होता है। स्टूडेंट यहाँ पर अल्फा की value twenty degree minus theta है, तो इसलिए स्टूडेंट ये हो जाएगा cos twenty degree minus theta. यहाँ पर already student minus cos twenty degree minus theta था, तो इसलिए ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे स्टूडेंट, क्योंकि माइनस का साइन है, इसलिए इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी स्टूडेंट। और स्टूडेंट हमें यही प्रूव करना था, इसलिए left hand side equal to right hand side, hence proved या हेंस वेरीफाई भी लिख सकते हैं स्टूडेंट। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर सेवन का स्टूडेंट ये पार्ट सिक्स है, यानी कि पार्ट सिक्स क्वेश्चन है, जिसमें गिवन था sine fifty degree plus theta, cos forty degree minus theta plus tan one degree into tan ten degree into tan eighty degree into tan eighty nine degree equal to one prove करना है। तो स्टूडेंट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हमने पहले लेफ्ट हैंड साइड लिया है, लेफ्ट हैंड साइड को एज इट इज लिख दिया है sine fifty degree plus theta minus, यहाँ पे माइनस है student, minus cos forty degree minus theta plus tan one degree into tan ten degree into tan eighty degree into tan eighty nine degree. Student यहाँ पे हमने sine fifty plus theta as it is लिख दिया, minus cos forty minus theta as it is लिख दिया। यहाँ पे टेन वन डिग्री को स्टूडेंट हम लिख सकते हैं tan ninety degree minus eighty nine degree. यहाँ पर देख पा रहे हैं नाइन्टी में से एटी नाइन डिग्री जाएगा स्टूडेंट वन डिग्री आएगा, तो हम वो टेन वन डिग्री को हमने कन्वर्ट करना के लिए हमने इसे लिख दिया tan ninety degree minus eighty nine degree. उसी तरह से स्टूडेंट टेन टेन डिग्री को हम लिख दिए tan ninety degree minus eighty degree, tan eighty degree को एज इट इज रख दिया, टेन एटी नाइन डिग्री को भी एज इट इज रख दिया। फिर स्टूडेंट आगे इक्वल टू, यहाँ पे स्टूडेंट हम इसे लिख सकते हैं sine ninety minus forty minus theta, क्योंकि स्टूडेंट अगर sine ninety minus forty minus theta रखेंगे इसकी वैल्यू फिफ्टी प्लस थीटा आएगी स्टूडेंट। और यहाँ पे student cos forty minus theta को एज इट इज रख दिए हैं। तो इस तरह से स्टूडेंट यहाँ पे sine ninety minus eighty nine degree equal to हो जाएगा कॉट एटी नाइन डिग्री। यहाँ पे student sine ninety minus eighty degree तो ये हो जाएगा कॉट एटी डिग्री। तो स्टूडेंट यहाँ पे tan ninety minus eighty nine degree को जब कन्वर्ट करेंगे तो कॉट में होगा कॉट एटी नाइन डिग्री, और यहाँ पर कॉट एटी नाइन डिग्री है, उन दोनों को साथ में ले लेंगे student. Similarly student tan ninety degree minus eighty degree है, इसकी वैल्यू हो जाएगी कॉट एटी डिग्री। यहाँ पे हमने कॉट एटी डिग्री लिखा है और इस टेन एटी डिग्री को एक साथ ले लेंगे स्टूडेंट। यहाँ पर student sine ninety minus alpha equal to होता है कॉस अल्फा, तो स्टूडेंट इसकी वैल्यू हो जाएगी कॉस फोर्टी माइनस थीटा। तो इस तरह से cos forty minus theta, cos forty minus theta में माइनस है इसलिए दोनों खत्म हो जाएंगे। Student cot eighty nine degree into tan eighty nine degree की वैल्यू भी वन होती है और tan eighty degree into cot eighty degree की वैल्यू भी वन होती है। तो इस तरह स्टूडेंट वन मल्टीप्लाई वन इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी और वन मल्टीप्लाई वन तो इस तरह student zero plus one one आ जाएगा।
तो इस तरह student left hand side equal to right hand side hence proved. तो इस तरह से स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवन में इसी तरह के क्वेश्चन आपको दिए गए हैं और उम्मीद है कि इस तरह के क्वेश्चन को आप इजी वे में कर पाएंगे। होमवर्क में स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवन के जो क्वेश्चंस हैं बचे हुए रिमेनिंग क्वेश्चन वही आपको होमवर्क में दिए जा रहे हैं। ये भी स्टूडेंट देख पा रहे हैं question number seven prove that, proof करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है tan fifty five degree minus theta minus cot thirty five degree plus theta equal to zero prove करना है। Similarly student question number second है cosec sixty seven degree plus theta minus sec twenty three degree minus theta equal to zero prove करना है। Third question student cosec sixty five degree plus theta minus sec twenty five degree minus theta minus tan fifty five degree minus theta plus cot thirty five degree plus theta equal to zero prove करना है। तो इस तरह से स्टूडेंट ये क्वेश्चन नंबर सेवन का दो क्वेश्चन हमने आपको एक्सप्लेन किया और उसी बेस्ड पर थ्री क्वेश्चन आपको होमवर्क में दे रहे हैं। स्टूडेंट जैसा देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के बाद अब क्वेश्चन नंबर एट की बारी है। ये स्टूडेंट चैप्टर ट्वेल्व का एक्सरसाइज ट्वेल्व ए का क्वेश्चन नंबर एट है। इस तरह के भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं स्टूडेंट। देख पा रहे हैं कि लिख रहा है express each of the following in term of T ratios of each angle laying between zero degree and forty five degree. यानी कि स्टूडेंट यहाँ पर जो एंगल दिए हुए हैं टी रेशियोज को वो 45 डिग्री से ग्रेटर हैं, उन्हें कन्वर्ट करके जीरो और 45 डिग्री के बीच में मेंटेन करना है। जैसा यहाँ पे देख पा रहे हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर एट का फर्स्ट है साइन 67 डिग्री। देख रहे हैं स्टूडेंट ये 67 डिग्री 45 डिग्री से बड़ा है, इसे 0 डिग्री से 45 डिग्री के बीच में कन्वर्ट करना है। प्लस का 75 डिग्री है स्टूडेंट, तो यहाँ पे 75 डिग्री है, 45 डिग्री से ग्रेटर है, तो इसलिए स्टूडेंट इस 75 डिग्री को कन्वर्ट करके बाई रूल इसे 0 डिग्री टू 45 डिग्री लाना है। तो स्टूडेंट इसके लिए हमने सोल्यूशन देखा, यहाँ पे देख रहे हैं सोल्यूशन में हमने गिवन कर दिया, गिवन में हमने एज it is question को लिख दिया साइन 67 डिग्री प्लस का 75 डिग्री। तो स्टूडेंट आपको मालूम है कि हम साइन 67 डिग्री को लिख सकते हैं साइन 90 माइनस 23 डिग्री प्लस कास सेवेंटी फाइव डिग्री को हम लिख सकते हैं cos ninety degree minus twenty five degree, क्योंकि स्टूडेंट नाइन्टी डिग्री में से ट्वेंटी थ्री डिग्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिक्सटी सेवन डिग्री आ जाएगा, और नाइन्टी डिग्री में से ट्वेंटी फाइव डिग्री सब्ट्रैक्ट करेंगे स्टूडेंट तो सेवेंटी फाइव डिग्री आ जाएगा। तो इस तरह अब इसका कन्वर्जन हो जाएगा साइन नाइन्टी माइनस थीटा तो कॉस थीटा, थीटा की जगह ट्वेंटी थ्री डिग्री है और यहाँ पे कॉस नाइन्टी माइनस थीटा तो इसकी वैल्यू हो जाएगी साइन थीटा और थीटा की जगह यहाँ ट्वेंटी फाइव डिग्री है। तो इस तरह स्टूडेंट इसका कन्वर्जन हो गया और ये हो गया cos twenty three degree plus sine twenty five degree और दोनों की value zero degree to forty five degree के बीच में है। तो स्टूडेंट इस तरह के क्वेश्चन अभी लास्ट में आपको होमवर्क में दिए जाएंगे। अब स्टूडेंट जैसा स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये क्वेश्चन नंबर नाइन है। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है student if A B and C are the angles of a triangle A B C, prove that tan C plus A by two equal to cot B by two. तो स्टूडेंट यहाँ पे कह रहा है ए बी सी एंगल है, राइट एंगल या राइट ट्रायंगल की बात नहीं कर रहा है। If A B and C are the angles, angles कह रहा है student of a triangle A B C, then prove that tan C plus A by two equal to cot B by two. तो सोल्यूशन में स्टूडेंट देख पा रहे हैं यहाँ पे सोल्यूशन में गिवन दिया था, क्या गिवन था, ए बी सी एक एंगल है ट्रायंगल ए बी सी का, तो हमने यहाँ बात वही लिख दिया A B and C are the angle of a triangle A B C. Then तब क्या होगा स्टूडेंट, अगर कोई ट्रायंगल के ये तीन गिवन एंगल हैं तो इनका सम 180 डिग्री होता है, क्योंकि ट्रायंगल के तीनों इनर एंगल का सम 180 डिग्री होता है। तो स्टूडेंट इसलिए angle A plus angle B plus angle C, हमने एंगल को नहीं लिखा है, तो A plus B plus C equal to 180 degree. Student यहाँ पे C plus A है, यानी कि हम उसे A plus C भी लिख सकते हैं, B को उस पार ले गए स्टूडेंट, A plus C की वैल्यू हो जाएगी 180 degree minus B. Dividing by two on both side student, हम इसे दोनों तरफ डिवाइड कर देंगे टू से, तो इधर हो जाएगा A plus C by two equal to one eighty degree minus B by two. One eighty degree को टू से कट करेंगे स्टूडेंट तो नाइन्टी डिग्री आ जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस बी बाई टू।
तो इस तरह स्टूडेंट हमें मिल गया A plus C by two equal to ninety minus B by two. Taking tan on both side, दोनों तरफ टेंजेंट ले लेंगे स्टूडेंट, तो ये हो जाएगा tan A plus C by two equal to tan ninety degree minus B by two. तो स्टूडेंट इस तरह मिल जाएगा tan A plus C by two equal to tan ninety minus theta equal to cot theta convert हो जाएगा स्टूडेंट, तो ये हो जाएगा कॉट बी बाई टू। इस तरह से स्टूडेंट ये प्रूव्ड हो जाता है, इसलिए हम यहाँ पे लिख देंगे हेंस प्रूव्ड। तो इस तरह के क्वेश्चन नंबर नाइन की तरह से भी स्टूडेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, परंतु आपके क्वेश्चन नंबर नाइन बेस्ड पे एक ही क्वेश्चन था जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। इस तरह के क्वेश्चन न्यू क्वेश्चन बना करके आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है स्टूडेंट। अब होमवर्क की बारी आई स्टूडेंट, यहाँ पे देख पा रहे हैं अब होमवर्क की बारी आई है, यहाँ पे देख पा रहे हैं स्टूडेंट, ये आपको होमवर्क में है। ये क्वेश्चन नंबर एट का ही रिमेनिंग पार्ट है। कह रहा है express each of the following, each of the following in term of T ratios of angles laying between zero degree and forty five degree. Student इसे भी कन्वर्ट करना है। इसका जो एंगल है यहाँ पे देख पा रहे हैं वो 45 डिग्री से बड़ा है, उसे 0 टू 45 डिग्री लाना है। तो स्टूडेंट यहाँ पे देख पा रहे हैं ये क्वेश्चन नंबर एट का सेकंड क्वेश्चन है, cot 65 degree plus tan 49 degree. यहाँ पर स्टूडेंट देख पा रहे हैं sec 78 degree plus cosec 56 degree. यहाँ पे स्टूडेंट चौथा पार्ट देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर एट का, cosec 54 degree plus sine 72 degree. तो ये स्टूडेंट उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। स्टूडेंट अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching video. Thank you, have a nice day.